हमारे YouTube channel Godlywood studio को सब्सक्राइब करें और साथ ही हर नए वीडियो के अपडेट के लिए।
पर्युषण महापर्व के इस पावन दिन में आप सभी अपने अपने इष्ट की आराधना में लगे हैं। साथ ही साथ जैन धर्म के इस महान पर्व के उपलक्ष्य में जरूर हम व्याख्यानों में जाते होंगे, यथासंभव त्याग तप भी जरूर कर रहे होंगे। हमारे बहुत से जैन बंधु औषध व्रत में भी रहते हैं, अर्थात आठों दिन उसी साधु जीवन का अनुभव अपने श्रावक जीवन में होते हुए भी करने का प्रयास करते हैं। वाकई ये जो तपस्या है यही तो मन को बदलती है और इस तपस्या से ही जीवन निखरता है। जैसे सोना भी तपने के बाद ही शुद्ध हो जाता है, निखरता है, ऐसे ही मन के विचार भी निखरते हैं, व्यवहार भी बदलता है, तो कर्मों में भी एक नया उत्साह का संचार होता है। इसीलिए इतने पावन दिनों में हम भी इस श्रृंखला के माध्यम से आपको बहुत बहुत बधाई देते हैं। आज हम पुनः एक नया संदेश लेकर आपके बीच में हैं। पर्युषण महापर्व में हम एक यात्रा करते हैं। ये यात्रा है अशुद्धि से शुद्धि, शुद्धि से सिद्धि की ओर। कितनी सुंदर बात है कि जो जन्म जन्म की आत्मा कर्म और फल के इस चक्र में चलती आई है, चलती आई है, न जाने कितने कितने प्रकार के जन्म हमने लिए और हर जन्म में हमने कितने ही विभिन्न कर्म बांधे।
आत्मा के इन कर्म बंधन के कारण ही आज के दौर में हम देखते हैं कि छोटी-छोटी अनेक बातें हमारे जीवन में अवरोध के रूप में, अशांति के रूप में, तो कभी तनाव के रूप में बार-बार आती रहती है। हम अपने ही संबंधों में, अपने ही शरीर के भी अनेक अनेक रोगों के कारण बार-बार परेशान होते रहते हैं। आत्मा चाहती तो है कि उड़ के आगे निकल जाऊं, परंतु ऐसी रस्सियां बंधी हुई नजर आती है जो हमें पीछे की ओर खींचती है। आइए हम फिर से अपने आप को वैसा ही उड़ता पंछी बना सके, ऐसी साधना करें। अशुद्धि क्या है? अशुद्धि मन का मैल है। मन का मैल कौन सा है? सबसे पहले हम देखते हैं कि एक बहुत ही बड़ी आज के समय में जो हम सब अनुभव करते हैं कि प्रत्येक व्यक्ति अपने देह के ही साज श्रृंगार और उसे ही संवारने में लगा रहता है। ये देह का भान और देह का अभिमान ये सबसे बड़ा मैल है। ये देह जो कि मिट्टी का पुतला है, जो कि एकमात्र मेरा साधन है जिससे मैं इस संसार में विचरण करती हूँ, तो भला केवल इस साधन को ही सजाते संवारते रहेंगे? तनिक विचार तो करें कि मैं कौन हूँ। मैं तो इस साधन को चलाने वाली एक परम अविनाशी चैतन्य सत्ता हूँ, परंतु इस मैल ने इस आत्मा के भान को भुला दिया है। अभिमान में व्यक्ति, देहभान में व्यक्ति अपना ही नुकसान कर रहा है। ऐसे ही क्रोध की भी धूल आत्मा पर चढ़ गई है। आज छोटे बच्चे से लेकर बुजुर्ग तक कोई ऐसा नहीं कहता कि मैं कभी भी क्रोधित नहीं होता। कितनी ही बातें ऐसी आती है जब मेरी इच्छा अनुसार, मेरी अपेक्षा अनुसार कार्य नहीं होता, लोगों का व्यवहार नहीं होता, या मुझे अपने कर्म का उचित फल नहीं मिलता, उचित मान या सम्मान नहीं मिलता, तो मैं क्रोधित हो जाता हूँ। जरा जानिए ये क्रोध कैसी अग्नि है। क्रोध में व्यक्ति जलता भी है तो दूसरों को भी अपने शब्दों या व्यवहार से जलाता है, परंतु अंततः वो महसूस करता है, पश्चाताप करता है कि क्रोध से कुछ भी हासिल नहीं हुआ।
वास्तव में प्रेम ये एक बहुत बड़ी शक्ति है। जो बात क्रोध से बिगड़ जाती है वही बात प्रेम से ठीक होती है। परंतु आज क्रोध को ही हमने अपना हथियार बना लिया है। वास्तव में कहा जाता है कि क्रोध मूर्खता से शुरू होता है और पश्चाताप पे समाप्त होता है। क्रोध में जलने वाला व्यक्ति अपनी ही शक्तियों को नष्ट कर देता है, अपनी खुशी को नष्ट कर देता है। क्रोध हमारी एकाग्रता को भी भंग करता है। क्रोध के बाद अगर आप शांतचित होकर कुछ पढ़ना चाहें, कुछ याद करना चाहे, किसी काम में मन लगाना चाहे तो याद कीजिए, लगता है? बिल्कुल नहीं, क्योंकि क्रोध में हमने अपने मन के अंदर, अपने मस्तिष्क के अंदर कुछ ऐसी तरंगों को अस्त व्यस्त कर दिया कि अब हम किसी एक दृश्य को, किसी एक विषय या वस्तु को समझ तक नहीं पाते। तो ये मन का मेल है। साथ ही आज मनुष्य के अंदर काम वासना भी बहुत बार बड़ी तीव्रता से जागी रहती है। आज हम ऐसे ऐसे किस्से सुनते हैं कि हमें घृणा आती है मानवता पर। मानव जो कि एक सबसे उत्कृष्ट प्राणी है, परमात्मा की उत्कृष्ट रचना है, आज वो किस तरह से विकारों के अधीन होकर, काम उत्तेजना के वश होकर ऐसे ऐसे पतित कार्य कर लेता है। आज कई बहन बेटियों के ऊपर अत्याचार होता है, बड़ा दुख होता है। अरे मनुष्य, तू क्या कर रहा है? इस क्षणिक शरीर के हड्डी मांस के सुख के पीछे तू अपने आप को पापी बनाता है, पतन की गर्त में डालता है। ऐसा जीव न जाने कितने ही दुखों को अपनी तकदीर में लिख लेता है। ये काम उत्तेजना मन का बड़ा भारी महल है। इसी तरह से लोभ के वश भी व्यक्ति बहुत ज्यादा परेशान होता है, भागता रहता है, जीवन भर संपत्ति सामान जुटाता ही रहता है। पर विचार करें कि क्या केवल संपत्ति से और साधनों से मन का सुख मिल जाएगा? बिल्कुल भी नहीं, क्योंकि मन आंतरिक चीज है जिसको सुकून चाहिए, जिसको सत्य चाहिए, जिसको मन का आनंद नहीं, वो भला संसार की कितनी भी चीजें एकत्रित कर ले, लेकिन वो चैन से नहीं जी पाता है। वो तो बस दौड़ता और भागता ही रहता है और अशांत ही रहता है। आज लोभ के वश भाई भाई का दुश्मन बना पड़ा है।
इसी तरह से मोह के जाल में भी व्यक्ति ऐसा फंस चुका है कि मोह के बाद वो अंधा हो जाता है और वो भूल जाता है कि मैं संसार में क्यों आया हूँ और मैं तो अकेला आया हूँ, मुझे जाना भी एक दिन अकेला है, सबको छोड़कर जाना है। तब भला अत्यधिक मोह भी तो आत्मा को नीचे गिराता है। इन पावन दिनों में, पर्युषण में आइए हम मन की इन अशुद्धियों से मुक्त हो जाएं। मन की मैल को उतारने के लिए ध्यान का मार्ग ले। ध्यान के मार्ग पर संकल्प करें कि मैं एक शुद्ध आत्मा हूँ, मैं इस धरती पर अपने जीवन में श्रेष्ठता जो मेरी आत्मा में है प्रकट करने आया हूँ और मुझे सबसे न्यारा और सबका प्यारा होकर और इस संसार से पुण्य कर्मों को बांध कर जाना है। सभी कर्मों के लेप को उतार कर मुझे मुक्त होना है। और ऐसे ध्यान में हम परमात्मा के परम स्वरूप को देखें। जितना जितना मन इस दुनिया के, इस लोक के भान से ऊपर अपने उस पावन मुक्ति के सिद्ध धाम में लगता है, तभी इस दुनिया की आकर्षण से मन उपराम होने लगता है। इसी को कहते हैं शुद्धि की अवस्था। ब्रह्मचर्य, सत्य, अहिंसा ऐसे व्रतों को जीवन में अपनाकर आइए हम शुद्धि के मार्ग पर चले। हम नमस्कार करते हैं अरिहंतों को, सिद्धों को, तनिक अपने आप को भी तो उन सिद्ध पद की ओर ले चलने का प्रयास करेंगे। जिन आत्माओं ने अपने आठों ही कर्मों का नाश किया, अपने को कर्म के बंधनों से मुक्त किया, उन्हीं आत्माओं को तो आज हम नमस्कार करते हैं। वही पावन आत्माएं जगत को प्रेरणा देती है, जगत की मानवता को बल देती है। हमें भी अपने जीवन को सार्थक बनाना है तो अशुद्धि को छोड़कर शुद्धता के मार्ग पर चलना होगा। श्रेष्ठ कर्मों का जीवन में चयन करें, कुछ त्याग कर दें, परंतु गलत रास्ते पर कभी न चले। धन न भी मिला, मन का चैन मिला तो मैं सबसे ज्यादा सुखी हूँ। संतोष ही सबसे बड़ा धन है।
काम उत्तेजना के बदले संसार की प्रत्येक आत्मा के लिए शुभ भावना और शुभ कामना रखें। राजयोग यही वो ध्यान प्रक्रिया है जिससे आज लाखों साधक निर्विकारी बनकर जीवन को सफल बना रहे हैं। संसार, गृहस्थ जीवन सबके बीच में रहते हुए अपने मन को ऐसा पवित्र बनाएं, क्योंकि पवित्रता ही जीवन का श्रृंगार है, सद्गुण ही जीवन की शोभा है। लोग उन्हें ही हमेशा याद रखते हैं जिनके व्यवहार में, जिनके जीवन में सद्गुणों का प्रकाश, सद्गुणों की शोभा है। वरना बड़े से बड़े महाराज, राजा धीराज या जितने भी महारथी हुए, वो भी एक दिन तो इतिहास के पन्नों में ही सिमट के रह गए। सिकंदर भी जब इस धरती से गया तो कहकर गया, मेरी सारी दौलत रास्ते पे बिछा देना, जिन हकीमों ने मेरा इलाज किया उनको मेरे जनाजे में बुलाना, और साथ ही मेरे हाथ दोनों मेरी अर्थी से बाहर रखना। मैं दुनिया को बताना चाहता हूँ कि इतनी दौलत मैंने इकट्ठी की, इतने युद्ध करने के बाद भी ये दौलत नीचे ही रह गई, मेरी मृत्यु को रोक न पाई। जिन हकीमों को मैंने अपने धन की, अपनी पहचान की कारण बुलाया, वो भी मुझे मरने से रोक नहीं पाए। और मेरे दोनों हाथ देख लीजिए खाली है और मैं ऐसे ही जा रहा हूँ। तो आइए हम भी अपने जीवन की यात्रा में शुद्ध बने, सिद्ध बने और उस सिद्ध शिला की ओर अपनी मन की गति को ऊंचा उठाते हुए चलने का प्रयास करें। इस जीवन में नारकीय यातनाओं से उपराम शुद्धता की ओर चलना ही जीवन का परम लक्ष्य होना चाहिए, वरना खाया पिया और जीवन पूरा कर दिया नहीं। इन साधना के पर्व के दिनों में आइए सच्चे साधक बने और मुक्त गगन में विचरण करें। Omshanti.
वीडियो के अपडेट के लिए बेल आइकन को क्लिक करें।